नमस्कार मित्रों और मेरी प्रिये चात्रों इस तरी विद्यूत पार्ट में पिछले वीडियो में हमने सौन अपत्र विद्यूत दर्शी तक का अध्यन किया था इस भी से पर चर्चा हुई थी और उसके पूर्व घरशन विद्यूत और इलेक्टिसिटी नाम के में दिया गया और आकर्शन प्रतिकर्शन का जो गुर्धर में उसके बारे में चर्चा हुई थी आज हम उसके आगे का बाग देखेंगे कि विद्यूत दर्शी में सोने कैस्तान पर किसी दूसरी धात्र की पन्यों का उप्योग किया जा सकता है जो सोन पत्र विद्यूत दर्शी है ऐसा हुआ था सन 1752 में बेंजामिन फ्रेंकलिन ने अपने पुत्र विलियम के साथ पतंग उडाने का प्रयोग किया रेसम का कपड़ा देवदार विर्चिकी लकडी और धातु के तार का उप्योग करके पतंग तयार की धात का आतार इस प्रकार जोड़ा की उसका एक सिरा पतंग के उपर के भाकी ओर तो दूसरा सिरा पतंग की डोरी से जोड़ा हो जिस दिन पतंग उड़ाई होती दिन आकास में बिजली चमक रही थी पतंग के तार द्वारा बादलों को स्पर्स करते ही विद्युतावेश पतंग परस्थारं तरित हुआ इसे पतंग की धीली दोरी तन गई विद्युतावेश दोरी से जमीन की ओर पहुँचा और जमीन पर दोरी कास परस्थ होती ही चिंगारी गीरी उन्होंने स्पस्ट किया कि आकास में चमकने वाली बिजली विद्युतावेश का एक ही रूप है वायुमंडली विद्युतावेश आकास में बादल बादलों की गड़गड़ा हट विजली का चमकना जैसी बातों का अनुभव आपने किया है कभी कभी ब्रिक्ष पर या इमारत पर विजली गिरने से लोगों और जानुवरों की मृत्य होने के बारे में हम पढ़ते हैं यह कैसे घटित होता है और यह घटित नहों इसलिए क्या उपाय किया जा सकते हैं आकास में बिजली चमकती है जमीन पर बिजली गिरती है यानि निश्चित रूप से क्या होता होता है बिजली का चमकना लाइटनिंग आकास में जब हवा और बादल का घरसन होता है तब उपर वाले बादल कुछ धन आवेसित तो नीचे वाले बादल कुछ रिन आवेसित बिजली चमकना और गिरना इसके पीछे का विज्ञान जटिल है इसलिए हम समतल जमीन के उपर के आकास के एक रिन आविसित बादल का विचार करेंगे जब बादल के तल का रिन आवेस जमीन के आवेस की तुलना में बहुत अधिक होता है तब करम करम से रिन आवेस जमीन के और प्रवावित होने लगता है यह घटना अतिसीगर एक सेकेंड से भी कम समय में होती है इस समय विद्यूत आवेस के साथ उश्मा, प्रकास और धोनी उर्जा की देविती होती है लाइटनिंग स्ट्राइक, विजली का गिरना तुम्हें पता है, आकास में विद्यूत आवेसित बादल होने पर वे उची इमारतों, ब्रिच्चों की और आकरसित होते है विजली गिरने से कौन कौन से नुकसान होते है विजली गिरने पर होने वाले हाने टानने के लिए क्या उपाई करेंगे यह चर्चा करने की वीशा है क्या तुम जानते हो बीजिली के कारण निर्मित होने वाली अतिधिक उश्मा और प्रकास के कारण हावा की नाइट्रोजन और आक्सिजन के बीच रासाइनी करिया होने से नाइट्रोजन आक्साइड गैस बनती है यह गैस बरसाथ की पानी के साथ मिस्रित होकर जमीन पर आती है और जमीन की उर्बरता बढ़ाने वाले नत्र की पूर्टी करती है बीजिली की उर्जा द्वारा हवा की अक्सिजन का ओजोन में रूपांदर होता है ओजोन गैस सुर्ष से आने वाली हानिकार बादन से गिरने वाली बिजली के आगाश से बचाव के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे तड़ीतर अच्चक कहते हैं तड़ी तरफ चक ताबे की एक लंबी पट्टी होती है इसका इमारत के सबसे उचे भाग पर इसका एक सीरा होता है इस सीरे के भाले की तरह अग्र होते हैं पट्टी के दूसरे सीरे को जमीन के अंदर ढ़लवा मोटे लोहे की मोटी चादर से जोला जाता है उसके लिए जमीन में गड़ा खोद कर उसमें कोईला और नमक डाल कर यह मोटी चादर कड़ी की जाती है उसमें पानी डालने की सुधावी की जाती है इस कारण बिजडी सिग्रिता से जमीन में फैल जाती है और होने वाली हाने से बचा सकता है विद्यूत आवेसित बादल इमारत के उपर से गुजरते ही इमारत के और प्रवावित होने वाला विद्यूत आवेस ताविकी पट्टी के माद्यम से जमीन में पहुंचता है और इस तरह इमारत को होने वाला नुक्सान टाला जा सकता है मुची विमारतों पर तड़ित रक्षक लगाने से आसपास के परिसर की बिजली गिरने से रच्चक की जा सकती है तड़ित आगात से कैसे बचाव करना चाहिए तड़ित रक्षक के उपर का भाग नुकीला क्यों होता है जमीन के गठे में कोईला और नमक क्यों डालते है नुकीला होता है कि उपर से जो बिजली आएगी नुकीला होने की कारण वो वहाँ से जदा और अच्छे तरह से उसको पकड़ सकेगा आवेश को और कोला नमक अंदर जो नमी बनाए रखने के लिए कोला नमक डाला जाता है इस पार्ट के आधार पर यहां पर योग के विकल्प चुनकर पहला प्रस्न की उपर प्रस्न जो दिये गए है उपर प्रस्न इनमें से विकल्प को ढूंड कर रिक तस्तानों के पूर्टी करना है दूसरा प्रस्न है मुशला धार बारिस बिजली का जो उससे चमकना या कड़कते समय चतरी लेकर वाहर जाना योगी नहीं है उसका कारण है कि चमकते समय विद्युत बिजली गिरेगी तो उसका चाती की तीली द्वारा वो बिजली जिसके हाथ में चातर रहेगा उसे भी उसका आगहात लगनी के सम्भावना अधिक रहती है इसलिए मुस्राधर बारिस में और जब बिजली चमकती हो पड़कते हैं उसमें चातर लेकर जाना उचित नहीं होगा बिजली से स्वयम करक्षण कैसे करेंगे कभी किसी पेड़ की नीचे खड़े नहीं होगे किसी इमारत की नीचे जाके खड़े हो जाएंगे आवेस कैसे निर्मित होते हैं घरसन से निर्मित होते हैं तड़ी तरत रक्षक द्वारा जेमिन में फैलाने की क्या विवस्ता की जाते हैं इसमें कोईला और लोहे की चादर डाल जाती है कोईला और नमक डाला जाता है बरसात के मौसम में किसान काम करते समय कुली जेगर पर मोटी फर क्यों गार देते हैं उपर से अगर बिजली का प्रवाध जमीन की तरफ हो तो एक बिजली का जो आवेस है वो लोहे की छड़ के दोरा जमीन के अंदर चले जाएगिया उससे होने वाला नुक्सान टल जाएगा बरसात में बिजली हर समय चमकती भी क्यों नहीं दिखाई देती जब बादलों के बीच में घर सुण होगा उसी समय बिजली उत्पन होगी और इसलिए हर समय बिजली चमक्ते विदी खाई नहीं देती इसलिए अवेष की विशशताया न्याहिए धन अवेषित दू वश्तु इवश्तु आपस में प्रतकर्षित होती है धन अवेष और इन अवेष में आकर्षित होता है एक आवेश रहीत वस्तु को आकर्सित करती है बिजली गिरने से घर गिर सकते है जानवरों की हानी हो सकती है बेक्ति की मिर्टी हो सकती है पेड गिर सकते है तो ऐसे समय में जब बिजली चमकती हो गड़कती हो तो पेड़ की नीचे खड़े नहीं होना चाहिए शाता लेकर बाहर नहीं निकलना चाहिए और आजकल तो कहा जाता है कि मुबाइल भी स्विचाप कर देना चाहिए कि उससे भी मुबाइल की तरंगों की द्वारा भी अगर हम अपने घर में भी बैठी हैं और विजली कड़क रही हो चमक रही हो उससे मैं अपने मुबाइल को भी बंद करके रखना चाहिए कि मुबाइल की जो तरंगे होती हैं उन तरंगों की द्वारा भी विजली हमारे मुबाइल तक आ सकती है विजली हमको साध्वानी रखकर हमें विजली से बचा जा सकता है आज का ये पाकिये का समाप्त होता है धन्यवाद